जि बिसमेल अफ्मान रहे हुआ यहीम topic श्टार्ट करते हैं Topic है जी International Trade theories International Trade theories हैं कुछ वहां में discuss करनी है कि International trade जो होती है उसकी क्या थियोती है कि इसकी स्वेस होती है इसका basic motive क्या होता है International trade theories है जी यह हमें यह बताती है कि किस तरह से जो different मुल्क है वो international trade में engage रहते हैं मतलब international trade करते हैं और यह हमें economic policy बनाने में international policy बनाने में भी help out करते हैं और यह pattern भी बताते हैं कि international trade जो दुनिया में होती है उसका impact क्या आता है उसका pattern क्या है और कब करने चाहिए किस बेस पे कौन सी trade करने चाहिए और किस चीज की अब हमेशा से discuss करते हैं फ्री ट्रेड फ्री ट्रेड होता है जिसमें government की involvement नहीं होती किसी भी किसम का tariff quota नहीं होता इसके बाद यह चार में इसके लावा भी और भी बहुत से थेयोरी हैं पोर्टर्स डामल मॉडल भी है और बहुत थेयोरी हैं लेकिन अभी हमने इसमें यह चार डिसकस करनी है नबर वन आजी आपका Mercantilism आपका Adam Smith आपका डेविड रिकाड़ो आपका Hector and Alleen इन्होंने थेयोरी रिप्रेजेंट की थी तो फ्री ट्रेड ट्रेड का benefit क्या होता है यहां पर लिखा गया है कि जब कोई ऐसा होता है कि जब हम किसी चीज में specialized हो जाए किसी चीज को बनाने में अब किसी चीज को बहुत efficiently बनाते हो मतलब सस्ती बनाते हो तो हम दूसरों को इसको प्रेज सकते हैं हमें फैदा होगा हमें पैसे मिलेंगे हमें एकनामिस स्केल मिलेगा हम और सस्ती बना सकते हैं दूसरों को benefit यह होगा कि जो अगर महंगी बनाते हैं चीज या उनके मुलक में है यही नहीं तो उने को चीज मिल जाएगि है ऽो कि हमारे मुल्क में तो रमें बहुआ पाकसान में माशालला आम बहुत ज़्यादा है उसकी पाकिसान एक्सपोर्ट करता है माशाललह से लेकिन ऐसा क्यों होता है कि कुछ लोग को उसमें बेनेफिट नहीं होता लेकि फिर भी उस चीज की ट्रेड करते हैं जैसे के सुजलेंड है सुजलेंड आप चैमिकल फार्मसोटिकल वाचिज में इसके डिफेंड पैटरन्स होते हैं आपका जो पोर्टर्स डाइबन मॉडल है यह एक्स्प्रेन करता है कि क्यों आप उस कंट्री वह कंट्री जिसमें वह चीज पर्ड्यूस नहीं होती फिर भी वह एफिशेंटली बना लेता है यह पोर्टर्स डाइबन मॉडल इस पैट इसमें यह उनी चाहिए फॉर एजेंपल यहां देखें यहां पर जो मर्काइंटलेजम में उनने कहा कि उनकी कॉंसेप्ट के मताबिक गौवर्मेंट है उनकी इंवार्ट्मेंट होनी चाहिए और इस तरह से वह इंपोर्ट पर बैन लगा दें और एक्सपोर्ट को हैं यह लोग यह कैते हैं जिनकी इंवार्ट्मेंट होनी चाहिए किसी हद तक नासा फुरी ठ्र Griff हो वह एकिसी हद तक इंवार्ट्मेंट हो जिसांड इंडॉस्ट्टरी फथम नहोंजया गॉर्मेंट के साथ यह जो फर्स हमने डिस्कस करते हैं जो यहाँ पर मैंचन है यह चार इसमें से नबर वान है जी आपका मर्कैंटलिज्म मर्कैंटलिज्म थियोरी आई थी 16 सेंचरी में इन्होंने concept दिया था कि के कंट्री के जो best interest में trade वो surplus होना था था है पहले हम डिसकस कर चुके है FDI में के जो आपकरेंट balance है उसमें trade surplus होता है और trade deficit import-export का balance तो trade surplus means के आपने ज़्यादा export किया है और import कम किया है तो उसे जो फ्रेट सर्प्लस होता है बलकर यह लोग मर्किनलिदम ने यह कहा था कि हमने इंपोर्ट बंग कर दीनी बिलकुल समान पर्चेस करना ही नहीं है लिए समान देना है अब लोग को इसको इसको में इसने कुन से अब दे था काफी लोगों ने आजकल तो बिल्कुल इसको reject कर दिया यह theory जिरूर वो follow करते हैं कि आपके export ज्यादा हो import काम हो लेकिन किसी और का नुकसान हो जाए यह यह नहीं हो सिलता फिर अजी स्मित ने एक थिवरी पेश के थी absolute advantage absolute advantage में कभी-कभी ऐसा होता है कि एक country बहुत efficiently कोई चीज़ पर्ड्यूस करती है तो और दूसरी country दूसरी चीज़ efficiently में benefit है तो आपस में trade कर लेते हैं तो यह absolute advantage है इसकी numeric example भी है वो या तो हम next lecture में discuss कर लेंगे next मेरी वीडियो में या तो मैंने link भी लगाया हम वहाँ discuss वहाँ भी discuss कर सकते हैं जैसे उतातों में आपको यहां मैंने यह numeric explanation में इसके detail है किस तरह से trade करते है absolute and comparative अच्छे यह absolute थी यह सब उसकी explanation दी गई है जो मैंने दोनों चीज़े वह सस्ती बनाता है वो कहता है जी कि मैं दोनों चीज़े वह सस्ती बनाता हूं और आप वह दोनों चीज़े महंगी बनाते हैं इसमें हम trading नहीं कर सकते लेकिन इसमें भी trading हो जाती है perfect calculation के साथ comparative advantage मतलब एक मुल्क को दोनों चीज़ों में advantage है जिसकी वह trading करना चाहता है तो comparison करेगा अपनी ही चीज़ों में कि मुझे किसमे advantage है तो जिसमें उसको advantage होता है वो चीज़ सस्ती बनाके आगे बेचता है उसमें ज़्यादा पैसे लिगाता है वो ज़्यादा produce करता है और बार्ट सिस जो आपक एपसोलूट और comparative है इसके assumptions यह है कि दोनों के जो दो countries है दोनों के पास दो ही goods है और दोनों गोट्स की demand same है transportation cost नहीं है price price value zero ले गई है मतब price value discuss नहीं की गई resources दोने के पास same है और no effect on income distribution with the country income कोई income distribution भी same है उसमें कोई impact नहीं है अगर यह सब चीज़े होगी फिर हम inflation भी हमें देखना होगा जोगे इस concept के मताबिक हमें नहीं देखना आप लीज यह वीडियो देखें आपको और explain easily समझाज आजएगी फिर हम इस पे एक और lecture रख ल बादेगे हम factor and romance इसमें था जिसमें आपको advantage of factor and romance land-librid capital में वह चीज़ आप ज्यादा produce करते हैं और चीज़ आप easily gain कर सकते हैं produce कर सकते हैं बना सकते हैं जो दूसरे नहीं बना सकते हैं जैसे oil है सौदे के पास पाकिसान के पास natural climate है पाकिस्टान के पास location एक गवादर कि हम लोगों को यह benefit है चीजों में फिर यह आपका प्रोड़क्ट लाइफ सेकल वर नौन नहीं यह थियोरी पेश किये थी उन्हें का चाहिए कि हर प्रोड़क्ट हर बिजन्स प्रोड़क्ट का लाइफ सेकल होता है जो हमें डिसकस करते आ है इन्रडक्शन आपके स्टार अनिश्यल आपके ग्रोथ आपके मिचोर्टी आपके बोव आपका रिसेशन एंड डिप्रेशन देन रिकवरी आपकी होती है अब इन्हों नहीं यह कहा है जी कि जब ट्रेट का पैटरन हम डिसकस करें अब किस स्टेश करते हैं जब हम लोग पहुंच जाते हैं बिलकुल बूम पे मिचोर्टी पे जब हम पहुंच जाते हैं तो वहां पे भी हम दूसरे मूट ट्रेड करते हैं क्योंकि उस पोजिशन में एक तो हम लोग के पास हम लोग की ब्रैंड वैल्यू हो चुकी होती कि दिमस्टिक मार्केट में वहां पे हम इसकाबिल हो चुके होते हैं कि हम ज्यादा Cookie कर सके हम लोग की अपनी मार्केट में तो फिर हम दूसरे मुल्क में जाते हैं दूसरे मुल्क में हम लोग की डिमांड है इसकी डिमांड होने शुरू हो जाती है और जब दूसरे मुल्क में आप बेचते हैं तो उससे एकनॉमिक्स और स्केल मिलना शुरू हो जाता है आप और सस्ती मुनाते चीज़े तो आपको लिए और फाइदा होना शुरू हो जाता है तो जब भी हम भूम पे जाएं तब इंटरनेशनल ट्रेट करते हैं लोगों के से बीच में आती है आपकी हेल्प करने के लिए इंटरनेशनल ट्रेट बैरियर्स इसमें सबसे पहले है जी हमें हम डिसकस करते हैं कि फ्री ट्रेट क्या होता है जी कि फ्री ट्रेड को होता है जिसमें बैरियर्स नहीं होते है जिसमें गौर्ण्मेंट की इनवार्टमेंट न जिसमें government involvement हो जाती है और वो different barriers, different tariff, different taxes लगा देते हैं अब वो हमें discuss करना है क्या है, government involvement कैसे होती है number one जी tariff, taxis को tariff करते हैं professional language में taxis को tariff करते हैं tariff आपका restriction है जी आपके जो आप चीज import या export करते हैं उस पर आपको इजाफ़ी charges या pay करने पड़ते हैं उसको tariff करते हैं अब tariff भी दो तरह क्या होते हैं, एक तो आपके specific tariff इसको duty भी करते हैं यह fixed charges है, fixed जितने number of goods आपके लेके जाने हैं उसमें fixed charges होते हैं एक unit पे, for example आपने shipment लेके जाने हैं उसमें 200 unit है एक unit पे आपको 10 रुपए extra charges देने होगे, तो 10 monthly भुलाइब है 200 यह specific है एक बॉलरम है, यह इसमें हम proportion के हसाब से pay करते हैं, for example एक से 2200 तक आप में लेके जाना है तो उसमें 10% आपको pay करना होगा, यह proportion के नहाद से, अचाने निचे इसमें यहाँ पर लिखा है कि taxes की वाज़ा से government के revenue increase होते हैं लेकिन business को नुक्सान होता है, overall efficiency decrease हो जाती है, ultimately consumer suffer करता है, एक एची है आपका compound duty, compound duty इन दोनों का combine होता है कैसे, for example, आपने एक से 30 तक कोई unit लेके जाते हैं, तो उसमें 5% आपको tax pay करना होगा, जैसे ही वो उससे जदा होता है, तो फिर आपको specific pay करना पड़ता है, each unit के साब से pay करना पड़ता है फिर और कौन-कौन से barriers के different norm है, for example, जो हमें tariff पहले discuss किया, इसको हम price-based barrier भी कहते हैं, जो tariff हमें discuss किया, फिर आपका quantity limit भी है, इसमें आप काया जी quota system, quota system हमें पता है, जी specific करती जाती है एक से चीज़ को, तो quota में आप restriction लगाती जाती है, इससे ज़्यादा आप लेके जा ही नहीं सकते, फिर आपका embargo, उसको restriction भी कहते हैं, वो इसको कहते है band, zero, आप कोई भी चीज़ लेके नहीं जा सकते, इसे bird flu आया था जब वो chicken पे लगा दी थी embargo, ये जब आया था आपका डेंगी आया था तो आपका, वो tires पे लगा दी थी restriction काफी मुर्कों ने, फिर जी आपके international price fixing में आता है a cartel, a cartel इसमें कुछ firms या कुछ मुल्क आपस मिलके price को fix कर देते हैं, बहुत ज़्यादा या बहुत कम कर देते हैं, फिर वो demand पे उसके reflect करता है, अगर आप price बहुत ज़्यादा कर द होता है, अच्छी फिर आजी आपका non tariff barriers में आपके financial limit है, जिसमें आप currency exchange पे आप limitation लगा जाते हैं, कि आप अपनी currency exchange नहीं कर सकते हैं, for example, हमें dollar सही है, हम मार्केट में जाते हैं, हमें कहते हैं, dollar सही है, डॉलर होते हैं, लेकिन सब लोग या कहते हैं, शॉर्ट है, तब restriction नहीं convert नहीं कर सकते हैं, convert नहीं कर सकते हैं, तो फिर business करना मुश्किल हो जाएगा, फिर इसलिए इस तरह से आपके foreign investment control आप करते हैं, आप limitation लगा जाते हैं, FDIP, आप limitation लगा जाते हैं, remittance पे, ताके dollars यहां से वाहां ना जाएं, और लोग trade ना कर सकें, फिर आजी आप countervailing subsidize करते हैं, government की तरफ से involvement किस तरह से आती हैं, कुछ चीज़े को वो subsidize करते हैं, कुछ चीज़े जो बहुत महिंगी हो, और वो समझते हों कि international market के लोग आके domestic चीज़ें damage कर सकते हैं, तो government की बीच में involvement होती हैं, और वो subsidize करते हैं, इसको anti-dumping price भी कहते हैं, यह anti-dumping price लिखा हुआ है, anti-dumping means कि जब को international firm आपके मुलक में आती हैं, अगर वो dumping price लेकिया है, dumping price means, fake price लेकिया है, यह dumping price है, fake price, तो उसके against government subsidize करते हैं, countervailing करते हैं, anti-dumping price लेकिया आती हैं, ताकि आपके जो domestic, domestic firms हैं, वो बच सकें, विसी dumping price यह legal नहीं है, dumping price बहुता है कि आपके cost price से भी कम समान पर आप बेश से हैं, यह legal नहीं है, फिर जी import quotas यह पहले हम discuss कर चुके हैं, restriction लगा जेते हैं, आप लोग किसी चीज़ पे, आपका tariff rate quotas है, यह भी hybrid है जी, आपके quota का और tariff का, कैसे आपके tariff लगा दे जाते हैं, एक से 20-30 आप ल reduction, यह fix, जैसे आप जाते हैं, उससे ज़्यादा, जो खोटा fix किया है, उससे ज़्यादा आप चल जाते हैं, तो वो tariff लोग बहुत ज़्यादा increase कर दे रहे हैं, फिर जी आपका volunteer export, volunteer export की example बहुत कम है, इसमें यह जो लोग export करते हैं, वो अपने goods पे text नहीं लगाते हैं, जिस मुलक में चीज़ जा रही होती है, mostly वहाँ पर लगती हैं, लेकिन इस concept के मताबिक, countries यह करती हैं, कि जिस मुलक में चीज़े जा रही हैं, उनको कहते हैं, जिस मुलक जो चीज़ भेज रहा है, उसको कहते हैं, जी कि आप volunteerly text लगा के भेजें, क्यों? क्योंकि ऐसा ना हो कि हम बहुत ज़दा text लगा दें, तो आपकी, हमनों के relationship भी damage हो जाए, market भी है, हमनों के damage हो जाए और आपकी भी, तो आपको उसले आगे भेजेंगे, तो आपको पता है कि कितना आप tax afford कर सकते हैं, फिर जी आपका legal content requirement, local content requirement, technical requirement, ऐसी requirement, जिस मुलक में चीज़े आप बेच रहे हो, वो मुलक ऐसी requirement लगा देता है, कि आप आप वो चीज़ बना के भेज ही नहीं सकते हैं, बहुत मुश्किल हो जाती है, बहुत expensive हो जाती है, फिर जब पाकिसानी auto है, Japanese auto है, अगर आप जपार में car बेच नहीं है, तो Japanese बोलेगे जी नहीं जी, हमें तो ऐसी auto यह जो Japanese हो, automatic हो, steering automatic हो, power steering हो, window automatic हो, seat उसकी comfortable हो, और tires उ सकेंगे, तो of course, फिर हम वहाँ भेज ही नहीं सकते, फिर जी admin policy, admin policy में ऐसे rules and regulation, आप लगाते हैं, जिसको follow करना बहुत मुश्किल है, for example, हमने कोई चीज export करवाने किसी मुल्क में, वो करते हैं, ओके आप कर सकते हैं, लेकिन आपने payment करनी है, let's see, barclis bank के दूप, अब barclis bank हमारे मुल्क में ही नहीं, क्योंकि ये possible नहीं है, बेजना चीज़े, ये anti-dumping policy है, जो हमने पहले डिसक्स कहता है, dumping price होती है, इसके anti-dumping आजाती है, इसके लाब और भी मैंने कुछ points लिखे थे, जो के overlapping है, इसके foreign investment control, ये overlapping है, restriction of flow of currency, ये भी पहले आप डिसक्स कहते हैं, आप by national restriction लगा जाते हैं, आप ban करते हैं, international जो भी चीज़ है, आप import कर ही नहीं सकते, international कोई भी, आप करते हैं, जी कि आपने national चीज़े ही use करनी है, फिर और non-tariff barriers में और कुछ मैंने लिखे हैं, ये हम discuss कर चुके हैं, लिके इसके different norms हैं, quotas हम discuss कर चुके हैं, by national discuss कर चुके हैं, transit, tariff, वो ही custom duties होती हैं, जब आप airports जाते हैं, तो उसमें goods आप लेकि जाते हैं, उसमें duties हैं, वो taxis आपको pay करना होता है, वो technical barriers discuss कर चुके हैं, anti-dumping, export पर restriction होती है, agriculture, agriculture चीज़ों पर भी restriction होती है, और restriction के साथ आप agriculture की चीज़ों को subsidize बहुत किया जाता है, local market में, अक्सर तो यहाँ इस पर taxis माफ कर जाते हैं, local market में, हाँ, अगर आपने किसी और मुल्क से import कर वाने हैं, उस पर वो taxis लगा जाते हैं, लेकिन local market में taxis माफ कर जाते हैं, ताकि ज्यादा साथा लोग को मिले यह चीज़े, पिर different economic development है, counter trade हम one of the oldest form है, trade की जिसमें, trade barter system होता है, आपने कुछ चीज़ बेची है, तो उसके payment की बजाए, आप कोई चीज़ ही उनसे purchase करते हैं, जिसमें goods आपको चीज़ बेचते हैं, तो उसके trade में आप service gain करते हैं, service provide करते हैं, फिर free trade zone हमें discuss करते हैं, यह भी जोन है जिसमें हम लोग taxes mark हो जाते हैं, फत्म हो जाते हैं, अब government की बीच में involvement होती क्यों है, इसके दोर arguments लोग बताते हैं जी, political और economic, political क्या है जी कि इससे आपके jobs बच जाती है, आपके जो firms है वो अक्सर retaliate करते हैं, retaliation मतलब के, वो लोग करते हैं कि अगर आपने international firms को इजाज़त दी हमारे मुल्क पे आने के लिए या वो इंपोर्ट करमाने के लिए तो local industry जो है वो बैठ जाएगी, वो survive नहीं कर सकती, तो वो अक्सर जो आपके domestic जो businessmen है, वो strike पर चले जाते हैं, तो उस strike से बचाने के लिए, वो बीच में government की environment होती है, वो restriction लगा जाते हैं, प्लस वो ये भी कहते हैं, कि अगर ज्यादा import करवाई जाएगी बाहर के मौनकों से, तो हम लोग के domestic jobs हैं, वो बंद हो जाएगी, हम यह चीज़े produce करते हैं, हम लोग के industry बंद होना शुरूच देगी, तो रोपना चाहिए, फिर वो करते हैं ऐसी चीज़ें जो आपके national security के लिए risk हो, for example, weapon है, software है, देखें, चाइना जाएगा, गुगल यूज नहीं करते हैं, रश्या में जो रश्या को काम्याप हो गए अपना खुद का internet बनाने में, तो ऐसी चीज़ों पर रिस्ट्रिक्शन लगा यते हैं, फिर जी, ऐसी industry, yeah, of course, हम discuss कर चुके, ऐसी industry से बचाते हैं, ऐसी industry को बचाते हैं, जो के small industry हो, जो के grown-up ना हो, जो के अभी the initial stages पर हो, क्रोन-up, वो companies होती हैं, जो खुद कफील होती हैं, जो अपना profit खुद generate कर सकती है, फिर आपको strategic trade policy का मतलब यह हैं, कि आप government की involvement क्यों होती है, रोकने में और promote करने में, दोनों में हम यह discuss कर रहे हैं, आपके, कभी-कभी आपको first mover advantage मिलता है, किसी और country में जाने के लिए, तो उसमें भी government बीच में आती हैं, आपको subsidize करती हैं, दूसरे मुल्क में जाएं, आपको वहाँ first mover advantage मिले, वहाँ पर वोचीज हाई ही नहीं, आप वहाँ जाएं, जाके बेचे, जिसे आजकल जो PTI की government है, वो support करते हैं, कि आप export ज्यादा-ज्यादा करें, आपको government कर पे support मिलेगी, ये वहाँ ने कूछिए लिंक्स लगा हैं जी तरिए बेर्यर के ये आप लोग की बीश्यादा देकेर जीगा, इसकि डिप लोग से ने दको ये जए लिए फिल आपको ने देख लोग ने बीचैने जोग गेएं, आपको येः जो देख लिए सेक ने पूचिए अटे के ल